जैसे जैसे 26 जनवरी पास आ रही है, मोदी गवर्नमेंट पे लगातार ये प्रेशर बढ़ता जा रहा है कि वो किसान ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ कोई एक डिसिसिव एक्शन ले। ये लोग पिछले दो महीने से लगातार दिल्ली के आसपास जो बॉर्डर हैं, उस पर मजमा लगा के बैठे हुए हैं। ना ये लोग पुलिस की सुन रहे हैं, ना ये लोग सुप्रीम कोर्ट की सुन रहे हैं, ना ये लोग सरकार की सुन रहे हैं, ये लोग किसी की भी नहीं सुन रहे हैं। दरअसल ऐसा बोला जा रहा है कि ये लोग किसान हैं, दरअसल ये लोग किसान नहीं है, जो ये लोग बेसिकली अर्बन नक्सलाइट्स हैं, ये लोग बेसिकली खालिस्तानी हैं और ये लोग बेसिकली ये वो लोग हैं जिन्हें लगातार यूएसए से, यूके से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से पैसा मिल रहा है। और आप खुल के कह सकते हैं, आप ये खुल के समझ सकते हैं कि बेसिकली ये लोग नक्सलाइट्स हैं, माओइस्ट हैं, जिनका एक ही मकसद है, जो दिल्ली में जो सरकार है उसे नीचा दिखाना है, दिल्ली में जो मोदी की जो सरकार है उसको ये साबित करके दिखाना है कि आप कुछ भी नहीं है, हम आपको कुछ भी नहीं मानते हैं और हम देश के कानून को नहीं मानते हैं, हम जो सोचेंगे, हम जो सोच रहे हैं वही ठीक है। अब यहाँ पर अगर जिस तरह से इन किसान ऑर्गेनाइजेशंस की ये प्लानिंग है कि वो दिल्ली में लाखों की संख्या में ट्रैक्टर लेके घुस जाएँगे और अगर आ, आ, सरकार भी अभी अंडर प्रेशर में है, सरकार को भी समझ में नहीं आ पा रहा है कि कैसे इस ट्रैक्टर रैली को रोका जाएगा। आ, सरकार ने अभी तक भी एक भी बार अभी तक कड़ा रुख नहीं अपनाया है और 10 बार बैठकों का दौर हो चुका है, नतीजा कुछ भी नहीं निकला है। सरकार अपने जो अपनी बातों पर हालाँकि अड़ी तो जरूर है, लेकिन वो हीट फेस कर रही है कर रही है और सरकार ने यहाँ तक भी ऑफर दिया कि 18 महीनों तक के लिए इस कानून को सस्पेंड अगर वो करना चाहे तो वो कर भी सकती है। लेकिन जो किसान संगठन है वो किसी की नहीं सुन रहे हैं। उनका एक बस यही है कि आप किसी भी तरह से इस कानून को वापस लो, वरना हम आपके लिए और मुश्किलें खड़ी करते चले जाएँगे। देखिए, इनकी जो प्लानिंग है 26 जनवरी की, वो बेसिकली वायलेंस फैलाने की है कि अगर हमने एक बार वायलेंस फैला दिया तो इससे साफ हो जाएगा कि जो मोदी गवर्नमेंट है वो एंटी फार्मर्स हैं। जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ, ये लोग फार्मर्स नहीं हैं, ये लोग ये लोग पेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये लोग पेड नक्सलाइट्स हैं, ये लोग पेड अर्बन नक्सलाइट्स हैं, माओइस्ट हैं। और जिस तरह की अगर फैसिलिटीज इनको दी जा रही है बॉर्डर पे, इन लोगों को काजू बादाम खाने को मिल रहे हैं, पिज्ज़ा खाने को मिल रहे हैं, बिरयानी खाने को मिल रही है, अच्छे जिम खाने को मिल रहे हैं, गर्म पानी नहाने को मिल रहा है, तो आप कैसे कह सकते हैं एक अच्छा खासा एक शहर बसा हुआ है बॉर्डर पे जाकर, जहाँ सारी फैसिलिटीज इन लोगों को दी गई है।
अब यहाँ पर जो मुसीबत ये है मोदी सरकार की, वो उसने ये दिखाया था साल 2019 में कि वो बेहद कड़े फैसले लेने वाली सरकार है। लेकिन समझ के थोड़ा परे हो रहा है कि आखिर कैसे वो इन ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ अपने घुटने टेक रही है। कब जाके वो कड़े एक्शन जो हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि जो दिल्ली के लोग हैं वो थोड़ी सी जो राहत महसूस करेंगे अगर ये किसानों का जो किसान ऑर्गेनाइजेशन का मैं रादर मैं कहूँगा जो मजमा लगा है बॉर्डर पे वो हट जाएगा। लेकिन उल्टे हो क्या रहा है, सरकार इन लोगों के सामने हाथ पैर जोड़ रही है। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने भी कोई हार्ड फैसला लेने से मना कर दिया है कि आप लोग देखिए कोई कमेटी बनाइए। कमेटी तो बनी भी और लेकिन कमेटी की भी बात ये लोग ऑर्गेनाइजेशन नहीं सुन रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पोजीशन पर ये चीज़ यहाँ पर पहुँच चुकी है। ये लगभग अब से एक, अब से ठीक एक साल पहले जो चीज़ हुई थी जब शाहीन बाग में एक हाईवे को ब्लॉक कर दिया गया था कि हम निकलने नहीं देंगे किसी तरह, अगर आपने हमारे जो कानून को जो बनाया गया था सरकार ने की तरफ से कि उसे वापस नहीं लिया। लेकिन इस बार क्या है कि चारों तरफ से दिल्ली को घेर लिया गया है और प्लानिंग ये है कि कभी ना कभी वायलेंस करी जाए और जिस जितने भी जो पेड पत्रकार आप कह सकते हैं, जो जो इन किसानों की जो हिम्मत बढ़ा रहे हैं, जो इन किसानों को ये दिखा रहे हैं कि देखिए आप लोग आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं, गलत न्यूज़ फैलाते हैं, फेक न्यूज़ फैलाते हैं, ऐसे लोग लगातार ज़रा सरदर्द बनते जा रहे हैं। अब मुझे लगता है यहाँ पर वक्त आ गया है कि मोदी सरकार को एक कड़े फैसले लेने पड़ेंगे। खासतौर पे होम मिनिस्टर अमित शाह को यहाँ दिखाना पड़ेगा कि वो कड़े फैसले लेने में माहिर हैं, वरना ये किसान जो हैं वो जल्दी से सरकार का पीछा छोड़ने वाले नहीं हैं और जो दिल्ली की जनता है वो लगातार सफरिंग्स झेलती रहेगी।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।